नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर JTET परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो आपको बताते चले, JTET परीक्षा में अगर आप सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो आप जहां से भी, जैसे भी, जो भी चीज़ लेकर के पढ़ रहे हैं अच्छा है, लेकिन आपको एक बात हम बता देते हैं कि आपको JTET परीक्षा में पास करने के लिए आपको जैक की किताब, जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक को पढ़ना पड़ेगा। यदि आप जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक को पढ़ लिए तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर आप जेसीईआरटी जैक की किताब को सिक्स टू टेन तक मिनिमम अगर नहीं पढ़ पाए हैं तो आप एक बार अवश्य पढ़ लीजिएगा। और जिनका सुविधा नहीं है उनके लिए हम जेसीईआरटी जैक की किताब का चैप्टर बाय चैप्टर आपको नोट्स और चैप्टर बाय चैप्टर उसका वीडियो और साथ में चैप्टर बाय चैप्टर उसकी क्लासेस के साथ साथ यहाँ पर रविवारीय जांच परीक्षा जिसमें महामैराथन क्लास सभी चैप्टर एक ही वीडियो में समाहित करके आपको दिया जा रहा है। तो आप यहाँ पर हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं, जिससे कि आपका 101% सफलता अवश्य मिलेगी। ठीक है, और बहुत सारे सब्जेक्ट का आप नोट्स और पीडीएफ वीडियो सारा चीज़ अब कंप्लीट हो गया है, तो आप सभी अब अवश्य यहाँ से परचेज कर लीजिएगा और पढ़िएगा। तो एक से पाँच की तैयारी के लिए अभी आपको पाँच सौ रुपये लगेंगे, या छः से आठ की भी तैयारी करना है तो पाँच सौ रुपये लगेंगे। और जो शिक्षक दोनों की तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए अभी सात सौ रुपये लगेंगे। और हाँ, आपको एक चीज़ और बता देते हैं, हमारे यहाँ अभी टेस्ट सीरीज भी एक लॉन्च किया गया है। जो शिक्षक तैयारी कर लिए एग्जाम का, उनको लगता है कि हम टेस्ट सीरीज में भाग लें, तो टेस्ट सीरीज में हमारे यहाँ से जुड़ करके भाग ले सकते हैं। डेली आपकी टेस्ट सीरीज करवाई जा रही है। तो इसके लिए 20 टेस्ट सीरीज, यदि आप 20 टेस्ट सीरीज दीजिएगा तो उसके लिए आपको अभी एक मुश्त डेढ़ सौ रुपये देने पड़ेंगे। और इस टेस्ट सीरीज में आपको पुरस्कार भी रखे गए हैं। प्रथम पुरस्कार पचास रुपये के हैं, सेकंड पुरस्कार बीस रुपये के हैं और थर्ड पुरस्कार दस रुपये के। तो आप अभी के अभी अवश्य जुड़ जाइएगा। चलिए चलते हैं आज के यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रश्नों की।
शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपका जीएस सेक्शन के अंतर्गत काम कर रहा है, और छः से आठ शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपके लिए राजनीति या आपके लिए जो है यहाँ पर सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत काम कर रहा है। और दूसरे में जो भाषा शिक्षक है, जो भाषा शिक्षक हैं उनके लिए भी काम कर रहा है, जो सामाजिक विज्ञान ऑप्शन रखे हैं। ठीक है, तो चलिए प्रश्न देखते हैं यहाँ पर। आ, विश्व का सबसे बड़ा एवं लिखित संविधान किस देश का है? ठीक है, देखिए प्रश्न पूछ दिया है आपका, यूपी टेट में तीन बार पूछा है प्रश्न। ठीक है, एमपी टेट में एक बार पूछा है ये प्रश्न, बिहार टेट में एक बार ही पूछा है प्रश्न। ठीक है, तो इस तरह से देखिए प्रश्न आया हुआ है। तो विश्व का सबसे बड़ा और लिखित संविधान किस देश का है? आपके पास ऑप्शन दिया है यहाँ पर भारत, चीन, अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया, किसका है? ठीक है, तो विश्व का सबसे बड़ा और लिखित संविधान जो है वो आपका भारत देश का है। देखिए गर्व महसूस कीजिए, आप सभी गर्व महसूस कीजिए, भारत का है। ठीक है, प्रश्न आने वाला है आपके भी एग्जाम में, तो आप सभी जुड़ जाइएगा। ठीक है, देखिए इसमें लास्ट में आपको हम कुछ ट्रिक भी देंगे, इसमें एकदम अंतिम तक आप बने रहिएगा, वीडियो के अंतिम तक। इसमें लास्ट में आपको क्या मिल रहा है, ट्रिक भी मिलेगा।
जो कि आपको यहाँ पर जो है संविधान की सूची यानी संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में कौन कौन विषय आते हैं उसका ट्रिक से भी हम बताएंगे, इसलिए वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा, देखते रहिएगा, वीडियो को स्किप करके कहीं भी मत जाइएगा, ठीक है। सारे प्रश्न इसके इंपॉर्टेंट होते हैं जेसीईआरटी के, इसलिए एक भी यहाँ पर प्रश्न छूटे नहीं, इसके लिए आप सभी चैप्टर को पढ़ लेना है आपको, ठीक है। एक बार चलिए, इसमें कौन संविधान की सूची में शामिल है? इसमें कौन संविधान की सूची में शामिल है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या सभी, ठीक है। तो संघ की सूची में कौन शामिल है? संघ सूची भी है, राज्य सूची भी है, समवर्ती सूची भी, यानी तीनों सूची को शामिल किया गया है संघ की सूची में। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, संघ सूची पर कानून कौन बनाता है? संघ सूची पर, संघ सूची पर कानून कौन बनाता है आपको बताना है, ठीक है। संघ सूची जो होता है उस पर कानून कौन बनाता है ये बताना है। राज्य सरकार, केंद्र सरकार, दोनों या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए हमारे यहाँ जो संघ सूची होती है, संघ सूची होती है, ठीक है, संघ सूची, उस पर जो कानून बनाने का अधिकार है उस पर अधिकार होता है केंद्र सरकार का। किसका अधिकार होता है? केंद्र सरकार का कानून बनाने का अधिकार होता है। तो संघ सूची पर कानून कौन बना सकता है? केंद्र सरकार बना सकता है, याद रखिएगा, ठीक है। प्रश्न कहाँ कहाँ आया? प्रश्न देखिए आपका you, UP TET में आया, किसमें आया? यूपी टेट में आया, एमपी टेट में आया, सीजी टेट में आया और यहाँ पर कहिए तो असम टेट में आया, तीनों जगह ये प्रश्न आया। तो देखिए संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, इसको देखना कभी मत भूलिएगा। इसका ट्रिक भी नीचे दिया गया है, इसलिए लास्ट तक जुड़ करके अवश्य देख लीजिएगा, ठीक है। राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है? राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है? देखिए प्रश्न कहाँ से आते हैं? जेसीईआरटी से रहते हैं और लोग पढ़ते नहीं है, कहते हैं कहाँ से आया, तो जेसीईआरटी से आया। केंद्र सरकार, राज्य सरकार, दोनों या कोई नहीं, ठीक है। तो राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है? कानून बनाने का जो अधिकार है, देखिए राज्य सूची है, इसलिए इस पर नया नया कानून बनाने का जो अधिकार है वो राज्य सरकार के पास सुरक्षित है, यानी राज्य सरकार बनाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा आपका बी, इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है, समवर्ती सूची पर कानून कौन बना सकता है? समवर्ती सूची पर कानून कौन बना सकता है? ये सीजी टेट का प्रश्न है और आपका ये किसका प्रश्न है? बंगाल टेस्ट का प्रश्न है, ठीक है। तो दो जगह ये प्रश्न आया हुआ था कि समवर्ती सूची पर कानून कौन बना सकता है? संघ सरकार, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, केंद्र एवं राज्य सरकार दोनों। तो देखिए समवर्ती सूची वही होता है जिसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का अधिकार होता है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का अधिकार होता है, वही समवर्ती सूची में आता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, इसका राइट आंसर डी हो गया। समवर्ती सूची में, समवर्ती सूची में यदि दोनों सरकार के बीच मतभेद होता है, मान लीजिए कि राज्य सरकार किसी और का है और केंद्र में सरकार किसी और का है और कोई कानून बनाना है, तो उसमें क्या होता है, दोनों में पटरी नहीं धुरता है, तो दोनों में पटरी नहीं धुरता है, नहीं धुरता है तो आखिर कोई तो निर्णय लेगा ना, तो इसका लास्ट डिसीजन कौन करेगा, लास्ट निर्णय कौन लेगा, ठीक है। अगर दोनों में नहीं पटा, नहीं सहमति बने तो इसका अंतिम निर्णय कौन कर सकता है? तो इसका अंतिम निर्णय कौन कर सकता है? आपको ऑप्शन है केंद्र, राज्य, दोनों या कोई नहीं, ठीक है। तो इसका जो अंतिम डिसीजन कर सकता है वो केंद्र सरकार के पास सुरक्षित रहता है, इसका अंतिम निर्णय केंद्र सरकार ही करेगी, ठीक है। शिक्षा किस सूची का विषय, याद रखिएगा, शिक्षा किस सूची का विषय है। ये विषय वाला जो प्रश्न है कि किस सूची में जाएगा ये विषय, यहाँ से एक प्रश्न आपका लटकेगा, यहाँ से एक प्रश्न आपका झटकेगा, यहाँ से एक प्रश्न आपका रहेगा, ठीक है, याद रखिएगा। तो इसको देख लीजिएगा, इसी का संघ सूची राज्य सूची का नीचे आपको ट्रिक के साथ जिसका जो विषय है वो सारा चीज़ हमने क्लियर कर दिया गया है, लेकिन अभी जो जो आए हैं उसको देख लीजिए, अंतिम में आपको नीचे मिलेगा इसका ट्रिक सभी का, ठीक है, संघ सूची का भी, राज्य सूची का भी और समवर्ती सूची का भी कि कौन कौन विषय किसमें जाएगा, ठीक ना। चलिए देखिए, तो शिक्षा किस सूची का विषय है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं, ठीक है। प्रश्न यह जो है बहुत ही एम बी बी आई है, मतलब एक हज़ार एक बारी पूछा गया प्रश्न है शिक्षा वाला, और सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में आ गया है, सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में आ भी गया है। तो देखिए यहाँ पर तो शिक्षक पात्रता परीक्षा सबसे कम हुआ है, इसलिए यहाँ नहीं आया है, हो सके कि अबर वाला में आपका आ जाए, ठीक है। तो शिक्षा किस सूची का विषय है, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है, याद रखिएगा, प्रश्न आया हुआ था, ठीक है। तो देखिए हम आपको इसी तरह का मेन मेन प्रश्न निकाल के देते हैं, और जैसे आर टी का देते हैं जहाँ से हर बार भिड़ा था, हर बार भिड़ता है लिखा हुआ, कहीं भी प्रैक्टिस सेट में नहीं भिड़ता है, लेकिन यहाँ तो आपको भिड़ना तय होता है। स्वास्थ्य की सूची का विषय है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए शिक्षा, शिक्षा इस पर दोनों कानून बनाते हैं, यानी समवर्ती सूची। स्वास्थ्य इस पर दोनों कानून बनाते हैं, तो ये भी समवर्ती सूची में जाता है। तो सेवा, स्वास्थ्य सेवा भी किसमें है, समवर्ती सूची के अंतर्गत रहता है। पर्यावरण किस सूची का विषय है, पर्यावरण किस सूची का विषय है, तो एक हो गया स्वास्थ्य, एक हो गया स्वास्थ्य, एक हो गया शिक्षा, शिक्षा और पर्यावरण। पर्यावरण भी मिला जुला अधिकार होता है राज्य सरकार केंद्र सरकार दोनों का, तो जिस पर राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों का अधिकार होता है उसको समवर्ती सूची कहते हैं, इसलिए राइट आंसर इसका समवर्ती सूची हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, समवर्ती सूची। देखिए नोट में यहाँ पर दिया हुआ है, नोट में यहाँ पर लिख दिए हैं क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही एम वी वी आई है, बहुत ही एम वी वी आई है, इसको छोड़ने का प्रयास मत कीजिएगा आप सभी को, ठीक है। इसको लेके चलिएगा दिमाग में, तो याद रखिएगा शिक्षा, स्वास्थ्य और पर्यावरण ये तीनों विषय हैं जिस पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ही सरकार कानून बनाती है और यह समवर्ती सूची का विषय है, ठीक है। तो शिक्षा, स्वास्थ्य और पर्यावरण को याद रखिएगा, प्रश्न ये सब सौ सौ बार, दो दो सौ बार, पाँच पाँच सौ बार पूछ रहा है एकदम, ठीक ना। तीनों को इसलिए हमने इंडिकेट कर दिया, तो आप सभी अभी कभी याद कर लीजिए। देखिए अभी तक जो नहीं जुड़ पाए हैं उनको हम बता देते हैं, उनको हम बता देते हैं जो नहीं जुड़ पाए हैं वो अब टेस्ट सीरीज में शामिल हो सकते हैं, वो अब टेस्ट सीरीज में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। जो भी नहीं जुड़े हैं, नए लोग जुड़ना चाहते हैं तो उनके लिए टेस्ट सीरीज का शुरुआत किया जा रहा है और उनकी सारी तैयारी टेस्ट सीरीज में ही हो जाएगी। तो उनके लिए प्रत्येक टेस्ट सीरीज की कीमत दस रखी गई है, दस रुपये प्रत्येक टेस्ट सीरीज की कीमत दस रुपये रखी गई है, जो टेस्ट लगा सकते हैं और कितना मार्क्स आया आप इसमें देख भी सकते हैं, ठीक है। तो टेस्ट सीरीज की शुरुआत बहुत जल्द की जा रही है। तो आप टेस्ट सीरीज जिनको देना होगा वो यहाँ पर nine six three one zero five four two two six पर संपर्क कर सकते हैं और टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं, ठीक है। अभी जो यह टेस्ट सीरीज है एक से पाँच शिक्षकों के लिए शुरू किया जा रहा है, एक से पाँच शिक्षकों के लिए शुरू किया जा रहा है। जो एक से पाँच के शिक्षक हैं वो जुड़ने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिएगा नेक्स्ट, आगे देखिएगा। भूमि, कृषि, पुलिस किस सूची का विषय है? भूमि, कृषि और पुलिस किस सूची का विषय है? भूमि, कृषि और पुलिस किस सूची का विषय है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं, ठीक है। तो भूमि है, कृषि है, पुलिस है। भूमि पर किसका अधिकार होता है? राज्य सरकार का। कृषि पर राज्य सरकार का, पुलिस पर राज्य सरकार का, ठीक है। तो ये सभी जो है आपका राज्य सरकार के अंतर्गत आते हैं, यानी भूमि हो गया, कृषि हो गया, पुलिस हो गया, ये सभी राज्य सूची का विषय है। सुरक्षा, वित्त, संचार, सुरक्षा, वित्त, संचार, ठीक है, आ, किस सूची का विषय है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए सुरक्षा, ये सुरक्षा जो है ये राष्ट्रीय स्तर का हो गया, केंद्र स्तर का, वित्त जो है केंद्र स्तर का हो गया, संचार जो है केंद्र स्तर का हो गया। तो ये केंद्र स्तर का हो गया, तो केंद्र स्तर पर जो भी निर्णय लेते हैं वो संघ सूची में जाता है। किसमें जाता है? संघ सूची में। तो सुरक्षा है, वित्त है, संचार है, ये सभी किस सूची में जाएंगे? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं। तो देखिए ये जाएगा किसमें? संघ सूची में चला जाएगा। किसमें चला जाएगा? संघ सूची में। और कौन कौन किसमें जाएगा उसके लिए नीचे ट्रिक भी है, बस कुछ देर रुक जाइए, एक मिनट, उसके बाद आपको ट्रिक सारा कुछ मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ से याद कर लीजिएगा। केंद्र स्तर पर कार्य कार्यपालिका का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? केंद्र स्तर पर कार्यपालिका का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या कोई नहीं। तो केंद्र स्तर पर जो संवैधानिक अध्यक्ष हो, होता है वो आपका यहाँ पर होता है राष्ट्रपति, ठीक है। कौन होता है? राष्ट्रपति ही होते हैं। मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है आपको बताना है, ठीक है। तो जो हमारे मंत्रिपरिषद होते हैं उनका अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री, ठीक है। तो मंत्रिपरिषद की जो बैठक करते हैं वो कौन करते हैं? प्रधानमंत्री करते हैं। तो उनके जो प्रधान होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, वो यहाँ पर प्रधानमंत्री ही होते हैं मंत्रिपरिषद का, ठीक है। प्रश्न यूपी में आया, एमपी में आया, सीजी में आया और असम में आया, तीनों जगह, चारों जगह ये प्रश्न आ गया है। आप सभी का बारी है, आपका भी यहाँ पर आ सकता है। मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? प्रश्न बहुत ही एमवीवीआई है, एमवीवीआई है। सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता में पूछा पूछा गया है, आपको भी यहाँ से प्रश्न आ सकता है। लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा या कोई नहीं, ठीक है। तो मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो मंत्रिपरिषद कहाँ बैठते हैं? लोकसभा में। कहाँ बैठते हैं? लोकसभा में। तो मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ठीक है। तो मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? लोकसभा के प्रति। राइट आंसर इसका ए हो जाएगा।
उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? ठीक है, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, राज्यपाल, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति। ठीक है, तो उच्चतम न्यायालय हो या उच्च न्यायालय, उसके न्यायाधीश की नियुक्ति जो करता है वो आपका यहाँ पर राष्ट्रपति करते हैं। कौन करते हैं? उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ठीक है, अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है, किसके द्वारा हटाया जा सकता है? न्यायाधीश को, जज को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? राष्ट्रपति के द्वारा, उपराष्ट्रपति के द्वारा, महाभियोग के द्वारा या कोई नहीं। ठीक है, तो उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है, वो है आपका देखिए यहाँ पर महाभियोग के द्वारा। किसके द्वारा? महाभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है। ठीक है, मौलिक अधिकारों को संविधान की कहा जाता है, मौलिक अधिकार को संविधान का क्या कहा जाता है? ठीक है, तो मौलिक अधिकार को संविधान की क्या कहा जाता है? भाई, बहन, आत्मा या कोई नहीं। तो मौलिक अधिकार को संविधान की आत्मा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आत्मा कहा जाता है। प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रश्न एक हज़ार एक बार पूछ दिया गया है आपके एग्जाम में, आपका भी यहाँ पर प्रश्न आने जा रहा है, तो आप सभी इसको देख करके ही जाइएगा JTET के लिए। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा, संविधान के भाग, संविधान के भाग में मौलिक अधिकार का उल्लेख है। ठीक है, संविधान के भाग, संविधान के भाग कितने में मौलिक अधिकार का उल्लेख है? ठीक है, तो संविधान का भाग जो तीन है, कौन है? तीन है, इसमें मौलिक अधिकार का उल्लेख है, याद रखिएगा। ठीक है, और मौलिक अधिकार अनुच्छेद कितना से कितना तक है? तो अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक जो है आपका मौलिक अधिकार है। देखिए प्रश्न यही है, प्रश्न यही है कि संविधान के अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक जो है मौलिक अधिकारों का उल्लेख है। बारह से लेकर पैंतीस तक किसका उल्लेख है? मौलिक अधिकार का ही है, दिया है, मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, मौलिक निवास या कोई नहीं। ठीक है, संविधान के अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक जो है आपको मौलिक अधिकार का उल्लेख किया गया है। ठीक है, मौलिक अधिकार का उल्लेख किया गया है। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, प्रारंभ में संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे? प्रारंभ में संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे आपको बताना है। ठीक है, प्रारंभ में संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे? पाँच, छः, सात या आठ। ठीक है, तो प्रारंभ में जो हमको मौलिक अधिकार दिए गए थे वो सात मौलिक अधिकार थे। ठीक है, सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन इसमें से मौलिक अधिकार को हटाया गया है और वर्तमान में मौलिक अधिकारों की संख्या को कम कर दिया गया है। ये प्रश्न बहुत ही एम बी आई है, यूपी टेट में भी आ गया, सीजी टेट में भी आ गया, और यहाँ पर जो आपका है सीजी टेट के साथ साथ आप देखिएगा तो बिहार टेट में भी ये प्रश्न पूछ दिया गया है। ठीक है, कि प्रारंभ में संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे। ठीक है, देखिए दो चीज़ आप याद रखिएगा, मौलिक अधिकार किसको रखिएगा? मौलिक अधिकार ना, और याद रखिएगा मौलिक अधिकार हो गया, और याद रख लीजिएगा मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य, ये दोनों में से आना है, ठीक है। ये अनुच्छेद जो है आपको यहाँ पर तीन में दिया गया, ये आपको चार के कम मिलेगा, ठीक है। चलिए देखिएगा तो सात है आंसर याद। वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार है, ठीक है। प्रारंभ में मौलिक अधिकार की संख्या कितनी थी? सात। अब इसमें से एगो हटा दिया गया, किसको? संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया, ठीक है। <coughs> सात में से एक हटा, बच्चा कितना? छः, यानी मौलिक अधिकार कौन है, कितने हैं? तो आपका छः है। वर्तमान में कितने हैं? छः है। क्या आप सभी मौलिक अधिकार के नाम को जानना चाहते हैं? तो आपको नीचे अभी इसका ट्रिक दिया जा रहा है। आप सभी मौलिक अधिकार जो छः हैं, छहों का नाम आप याद कर लीजिएगा अभी सिर्फ एक छोटे से ट्रिक के माध्यम से। बस बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा। देखिए जहाँ जैसा जरूरी रहता है वैसा आपको इसमें पढ़ाया गया है, जिससे कि आप एकदम सभी चीज़ इसको कवर कर सके। और जैसे आर्टिस्ट से जैक की किताब से बाहर एक जरा सा भी नहीं है, क्योंकि प्रश्न का देखिए अनलिमिटेड है, कोई गिनती नहीं है। लेकिन प्रश्न अभी जैसा झारखंड सरकार ने कहा है कि आपको पूछा जाएगा तो कहाँ से पूछा जाएगा, तो आपको जैसे आर्टिस्ट टेक्स्ट बुक से पूछा जाएगा, तो उसको आपको देख लेना है, ठीक है। किस अधिकार को मौलिक अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया है? कौ, कौन सा ऐसा अधिकार था जो सात गो था, उसमें से किसी को हटाया गया, एक हटा तब तो बना छः ना, तो ये कौन सा अधिकार को हटा दिया गया है? स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार या कोई नहीं, ठीक है। तो मौलिक अधिकार की श्रेणी से जो हटा दिया गया वो संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया है, ठीक है, संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है। क्लियर हो गया। चलिए अगला देखिएगा, प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य, देखिए दो गो चीज़, मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार दोनों अलग अलग है, कर्तव्य अलग है और अधिकार अलग चीज़ बताता है, ठीक है। प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी थी, ठीक है, प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी थी? छः, दस, नौ, ग्यारह, ठीक है। तो प्रारंभ में जो हमको मौलिक कर्तव्य दिए गए थे वो दस दिए गए थे। तो देखिए मौलिक अधिकार अधिक था और वो हो गया कम, लेकिन मौलिक कर्तव्य कम था लेकिन वो हो गया अधिक, दस से ग्यारह, याद रखिएगा। यानी मौलिक कर्तव्य बढ़ा है और मौलिक अधिकार घटा है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर वर्तमान में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? अभी वर्तमान में जो है वो मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? सात है, दस है, ग्यारह है, बारह है। तो मौलिक कर्तव्य बढ़े हैं, इसलिए वर्तमान में एक और मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य जो है बढ़ा दिया गया। उसमें क्या बढ़ाया गया पता है आपको? तो छः से, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को विद्यालय में भेजना अनिवार्य कर दिया गया है। एक कर्तव्य ये माता पिता सभी का बढ़ा दिया गया, तो सभी पर क्या हो जाएगा? केस हो जाएगा। तो ये मौलिक कर्तव्य में डाल दिया गया है, ठीक है। तो आपको क्या है, वर्तमान में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? सात है, दस है, ग्यारह या बारह है, तो बढ़ गया ग्यारह हो जाएगा, ठीक है, बढ़ के ग्यारह हो जाएगा।
ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य में क्या जोड़ा गया? ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य आखिर बना, ठीक है, दस गो था, ग्यारहवां बना, तो ग्यारहवां में क्या जोड़ा गया, यही प्रश्न पूछा गया था। यही प्रश्न आपका JTET में भी पूछा गया था, ठीक है, JTET में पूछा गया था। छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, संपत्ति रखना, पर्यावरण की रक्षा करना या कोई नहीं। तो यही ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य में छः से चौदह वर्ष के बच्चों को नया संशोधन करके जोड़ा गया कि सभी को शिक्षा देना अनिवार्य कर दिया गया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, किस अनुच्छेद में छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का उल्लेख है? वो अनुच्छेद कौन सा है? वो अनुच्छेद कौन सा है जिसमें निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उल्लेख किया गया है? इक्कीस का, तेईस, चौबीस या बाईस। तो वो इक्कीस था, इक्कीस के क में इसको जोड़ दिया गया है, इक्कीस के क में इसको जोड़ दिया गया है और वहाँ पर बताया गया है कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को यहाँ पर सभी का कर्तव्य बनता है कि उनको विद्यालय पहुँचाएँ और उनका जो है यहाँ पर निःशुल्क अध्ययन करवाएं, ठीक है। चलिए देखिएगा अगला, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का उल्लेख किस संविधान संशोधन के तहत किया गया, ठीक है। तो देखिए छः ये जो है आपका किया गया, जो जोड़ा गया है वो 2002 में, यानी ये कौन सा संशोधन, बयालीसवां, चौवालीसवां, छियासीवां, इकसठवां, ठीक है। तो बयालीसवां संविधान तो ये आपको मिनी या लघु हो गया, चौवालीसवां में हटाया जाता है, और ये जो छः से चौदह वर्ष के बच्चा वाला किया गया है वो देखिए छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम में 2002 वाला अधिनियम में लागू किया गया। इसको पहले से नहीं था, 2002 ईस्वी में छियासीवां संविधान संशोधन करके इसको लागू किया गया और इसको 21 के 21 क में जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। और यह अनुच्छेद किसमें है? तो यह अनुच्छेद 21 क में है। किसमें? 21 क में है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, शिक्षा का अधिकार विधेयक को, को पारित किया गया, कब पारित किया गया? शिक्षा का अधिकार विधेयक को कब पारित किया गया? शिक्षा का अधिकार अधिनियम 4 अगस्त 2009, 4 अगस्त 2010, 15 अगस्त 2011 या 20 अगस्त 2012, कब पारित किया गया, ठीक है। तो देखिए पारित जो किया गया इसको 2009 में, 4 अगस्त 2009 को पारित किया गया शिक्षा का अधिकार अधिनियम, राइट टू एजुकेशन एक्ट, ठीक है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम पारित कब किया गया वहाँ से विधेयक से? तो 2009 ईस्वी में, ठीक है। तो 2009 ईस्वी में पारित हो गया, लेकिन लागू कब किया गया? तो लागू जो आपको किया गया वो आपको यहाँ पर किया गया। देखिए, हाँ देखिए प्रश्न भी आ गया कि शिक्षा का अधिकार कानून लागू किया गया, कब किया गया? 1 अप्रैल 2008, एक अप्रैल 2009, एक अप्रैल 2010, एक अप्रैल 2011। ठीक है, तो शिक्षा का अधिकार कानून कब लागू किया गया? तो शिक्षा का अधिकार कानून जो लागू किया गया है वो आपको देखिए एक अप्रैल 2010 से लागू किया गया है। कब से लागू किया गया है? एक अप्रैल 2010 से लागू किया गया है। और यह प्रश्न अब तक जो है इक्यावन बार पूछा गया है, अब तक इक्यावन बार। देखिए इतना कम समय में इतना ज़्यादा बार आ गया है, तो इसलिए याद रखिएगा शिक्षा का अधिकार अधिनियम पारित कब किया गया? तो 2009 ईस्वी में। लागू कब किया गया? तो 2010 ईस्वी अप्रैल में। ठीक है, याद रखिएगा ना। और किसके द्वारा? तो छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002। देखिए आप टीचिंग लाइन में जा रहे हैं, आप किस में जा रहे हैं? टीचिंग लाइन का परीक्षा देने जा रहे हैं, तो यहाँ से प्रश्न बनता है, यहाँ से प्रश्न बनता है कि आएगा, तो इसलिए आप सभी देख करके ही जाइएगा, इसको छोड़ के मत जाइएगा। देखिए हम तो आपको, आप सभी को इतना अच्छा तैयारी करवाना चाह रहे हैं कि सभी कोई पास करे। सिर्फ पाँच सौ रुपये में आपकी तैयारी करवाई जा रही है, सिर्फ पाँच सौ रुपये में जे सी आर टी का क्लास सिक्स टू टेन तक का कंप्लीट हम करवा रहे हैं। ठीक है, अब बाकी लोग जो ये कंप्लीट का तो फी पाँच सौ रुपये हमने ले लिया आपसे, लेकिन अब जो यहाँ पर आपका टेस्ट सीरीज चलाया जाएगा, अब आपको कौन सा चला जाएगा, अब यहाँ पर सब्जेक्ट समाप्ति होती है और टेस्ट सीरीज चलाया जाएगा। ठीक है, तो टेस्ट सीरीज में जो भाग लेना चाहते हैं वो दस रुपये दे करके यहाँ पर टेस्ट सीरीज में भी जुड़ सकते हैं। जो टेस्ट सीरीज में जुड़ेंगे उन्हीं का सिर्फ टेस्ट लिया जाएगा, बाकी का टेस्ट यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। ठीक है, तो आप सभी प्रिपेयर हो जाएं, आप सभी को जितना पढ़ा दिया गया आप टेस्ट सीरीज की शुरुआत कर दी जाएगी, तो आप सभी टेस्ट सीरीज में अवश्य जुड़ेंगे। ठीक है, तो जो नए हैं, जो अब तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं, उनको भी यह वीडियो मिलता है और वह टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं। तो दस रुपया प्रतिदिन फ़ोन पे या गूगल पे इस number nine six three one zero five four two two six पर संपर्क करके टेस्ट में भाग ले सकते हैं। देखिए टेस्ट ज़्यादा समय का नहीं है, प्रत्येक दिन आपको बीस बीस प्रश्न का टेस्ट लिया जाएगा। कितने प्रश्न का लिया जाएगा? बीस प्रश्न का यह टेस्ट सीरीज होगा, जो इसके लिए आपको एक नियत समय के अंदर जो है आपको व्हाट्सएप पर जाएगा यह प्रश्न और आपको बना करके सेंड कर देना है और उसके बाद आपको बताना है कि कितना सही हुआ अपनी ईमानदारी से। ठीक है, तो आपको ये क्लियर करते चलना है। तो चलिए देखते हैं अगला, मूल कर्तव्य को किस भाग में जोड़ा गया है? मूल कर्तव्य को किस भाग में जोड़ा गया है? ठीक है, मूल कर्तव्य को किस भाग तीन, भाग तीन का, भाग चार या भाग चार का? तो देखिए भाग चार के क में, भाग चार के क में मूल कर्तव्य को जोड़ा गया है। और मौलिक अधिकार तो इसके पहले आपको क्लियर हो गया। मूल कर्तव्य को जोड़ा गया, जोड़ने वाला चीज़ देखिए बयालीसवां में, बयालीसवां में जो नया नया चीज़ जोड़ा गया है, बहुत पहले का चीज़ जो है, ये नया नया तो नहीं, तो वो बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां, छियासीवां या कोई नहीं। ठीक है, तो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है, जो उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था, उसी में मूल कर्तव्य को शामिल किया गया है। ठीक है, मूल कर्तव्य को शामिल किया गया है।
धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ है, धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ है धर्म का निरादर करना, धर्म का लगाव नहीं रखना, धर्म के प्रति निरपेक्ष भाव का होना, धर्म के प्रति आस्था नहीं रखना, ठीक है। तो धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? तो धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ है धर्म के प्रति निरपेक्ष भाव का होना, धर्म के प्रति निरपेक्ष भाव का होना यह धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है। वैसे अधिकार जो व्यक्ति को जन्म से प्राप्त होते हैं, वैसे अधिकार जो व्यक्ति को जन्म से प्राप्त होते हैं कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? मानव अधिकार, मौलिक अधिकार, मूल कर्तव्य या धर्मशीलता, ठीक है। तो वैसे व्यक्ति जो जन्म से ही प्राप्त होते हैं वो मानव अधिकार होते हैं। कौन होते हैं? मानव अधिकार होते हैं, ठीक है। अगला है मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। प्रश्न ये पूछा गया है, मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है 10 दिसंबर, 10 नवंबर, 10 अक्टूबर, 10 अप्रैल, ठीक है। तो मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? सभी मानव को जो जन्म से अधिकार प्राप्त होते हैं उसी को मानव अधिकार कहते हैं। और मानवाधिकार दिवस जो है वो 10 दिसंबर को, 10 दिसंबर को यहाँ पर मनाया जाता है। मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी, उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी, उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी या उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में? तो मानवाधिकार आयोग का जो गठन है वो आपको यहाँ पर किया गया है, आप देख लीजिएगा इसको। उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया। अगला प्रश्न है, डॉट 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 समिति के रिपोर्ट के आधार पर संविधान में मूल कर्तव्य को शामिल किया गया। किस समिति के रिपोर्ट के आधार पर यहाँ पर जो है संविधान में मूल कर्तव्य को शामिल किया गया? स्वर्ण सिंह समिति, पंजाब सिंह समिति, गिरनार सिंह समिति की रिपोर्ट के आधार पर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर जो है यहाँ पर आपको शामिल किया गया है। देखिए अब एक चीज़ यहाँ पर ट्रिक अब आ रहा है आपका, मौलिक अधिकार का नाम याद रखने का ट्रिक। मौलिक अधिकार कितने हैं आपको पता है ना? वर्तमान में मौलिक अधिकार छः हैं। तो कभी-कभी प्रश्न पूछता है कि इसमें मौलिक अधिकार कौन-कौन है, नाम देखें। तो मौलिक अधिकार का नाम याद रखने का एक ही ट्रिक आपको मिलेगा यहाँ पर जो आपको दिया गया है, ठीक है। क्या है? समस्त शोध संस्कृति के उपचार में है। समस्त शोध संस्कृति के उपचार में है, इतना ही आपको पढ़ना है, ठीक है। देखिए समस्त शोध संस्कृति के उपचार में है, कहावत है कि जो पहले की संस्कृति है उसी में सभी चीज़ें जुड़ी हुई होती है, तो उसी को हम लोग कहते हैं समस्त शोध संस्कृति के उपचार में है। समस्त का मतलब है देखिए समानता का अधिकार, ठीक है। सम का मतलब इसमें है समानता का अधिकार, और सत का मतलब है देखिए स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। तो पहला हो गया समानता का अधिकार, दूसरा हो गया स्वतंत्रता का अधिकार, और तीसरा शोध में दो, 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 दो अक्षर हैं, सो और ध। तो सो से है शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार और ध से है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। संस्कृति का मतलब है सांस्कृतिक एवं शिक्षा संबंधी उपचार और उपचार का मतलब है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ठीक है, चलिए एक बार इसको देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। इस तरह से प्रक्रिया देखिए जो बनाया हुआ है। आ, समस्त शोध सांस्कृतिक उपचार में है, दो बार तीन बार लिख लीजिएगा ना तो ये आपको याद हो जाएगा। और कहीं भी अभी तक आपको जो है यहाँ पर याद करने के लिए हमको लगता है कि नहीं मिला होगा, तो आपको देखिए इसीलिए आप लोग को हम सब तरह से सरल बनाते हैं आपके कंसेप्ट को, चाहे वो ट्रिक लेना हो चाहे बेसिक कंसेप्ट लेना हो, और जो एग्जाम में जो आना है उसको धराना ही मकसद है। इसलिए जो लोग अभी तक भी नहीं जुड़ पाए, आज भी देखिए आप पाँच सौ रुपये में जुड़ सकते हैं। अभी भी पाँच सौ रुपये में जुड़ करके क्लास सिक्स टू टेन तक का जे सी आर टी का जिसने कंप्लीट किया वो तो समझिए कि सिक्सटी परसेंट पासिंग मार्क्स आने में कोई भी नहीं रोक सकता है, चाहे वो एक से पाँच की तैयारी कर रहे हैं चाहे वो छः से आठ की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका पासिंग तो यहाँ से होना फिक्स है। ठीक है, तो आप सभी अभी कभी वीडियो देखने के बाद जरूर जुड़ जाइएगा, जिससे कि आपको पछतावा नहीं रहे। परीक्षा में जाने से दो दिन पहले भी अगर ये नोट्स लेके आप देखते हैं तो ये सबसे आपका ऑथेंटिक नोट्स होगा, अन्य किताब की अपेक्षा बहुत ही कम प्रश्न इसमें है, बहुत ही कम इसमें बताया गया है। तो समस्त में सम से, यहाँ पर देखिए सम से है समानता का अधिकार, सत्य से है स्वतंत्रता का अधिकार, शोध में सो से है शोषण के विरुद्ध अधिकार, ध से है धार्मिक स्वतंत्रता एवं उपचारों का अधिकार, संस्कृति से संस्कृति एवं शैक्षणिक अधिकार, और उपचार का मतलब संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ठीक है, यही चीज़ है, और यही संविधान और उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा भी कहा जाता है। याद रखिएगा, बहुत बार प्रश्न पूछा गया है। ठीक है, चलिए अब देखिएगा, अब अगला ट्रिक है संघ सूची में आने आने वाले विषय का नाम याद रखने का ट्रिक। संघ सूची में कौन कौन विषय आएगा आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न एक निकल के आता है। ठीक है, तो कह रहे यूं रमा, कौन, यूं रमा बेबी आज रेडो संग नहीं चली गए। कोई कहता है ना कि यूं ही रमा जो है यूं यूं ही रमा जो है, यूं ही रमा जो है आशीष के साथ नहीं भाग गई, तो वही चीज़ यहाँ पर कह रहा है, यूं ही यूं ही रमा बीबी आज रेडो संग नहीं गई। तो याद रखिएगा, यूं रमा बीबी आज रेडो संग नहीं गए। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ सबको लिख लीजिए, यहाँ पर सबको लिख लीजिए। ठीक है, तो देखिए हो गया यूं रमा बेबी आज रेडो संग नहीं गए। तो यू का मतलब है युद्ध, यानी युद्ध जो है किसका विषय है, र का मतलब है रक्षा, रक्षा किसका विषय है, तो ये सभी संघ सूची का विषय चल रहा है। किसका चल रहा है, संघ सूची के आने वाले विषयों को यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं। ठीक है, तो संघ सूची का विषय है। विदे यू रमा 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 में माँ मतलब मामले, विदेशी मामले, बे से बैंकिंग, बी से बीमा, आ से आयकर, ज से जनगणना, रे से रेल, रे से रेल और डा से डाक। यानी आपको संघ सूची में कौन-कौन विषय आएगा संघ सूची में कौन-कौन विषय आते हैं, तो देखिए यहाँ पर याद रखिएगा, यू रमा बेबी आज रेडो संग भाग गए, यूं ही रमा बेबी आज रेडो संग भाग गए। यू का मतलब युद्ध, र का मतलब रक्षा, मा का मतलब विदेशी मामला, बे का मतलब बैंकिंग, बी का मतलब बीमा, आ का मतलब आयकर और ज का मतलब जनगणना, रे का मतलब रेल और डाक का मतलब डाक। ये सभी किसका है? तो ये सभी संघ सूची का विषय है। ये सभी किसका विषय है? संघ सूची का विषय है। क्लियर? चलिए अगला देखिएगा, राज्य सूची के अंतर्गत आने वाले विषयों का नाम याद रखने का ट्रिक। राज्य सूची के अंतर्गत कौन-कौन विषय आएगा उसका नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है, उसका नाम याद रख लीजिएगा। इसका नाम रखने का याद देखिए एक ट्रिक हमने बनाया है आप सभी के लिए। कृष्ण न्याय पूजे, कृष्ण नाम है, कृष्ण नाम है, वो क्या पूजता है? न्याय, वो न्याय की पूजा करता है। कृष्ण किसकी पूजा करता है? न्याय की पूजा का पूजा करता है। और ये किस में चला जाएगा? तो राज्य सूची में चला जाएगा। किस में चला जाएगा? राज्य सूची में। अब देखिए इसका क्या क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको एक बार पढ़ लीजिए। क्री और स, कृष्ण न्याय, न्याय पूजे, पूजे, कृष्ण न्याय पूजे, इसी से हो गया, ठीक है। अब देखिए क्री का मतलब है कृषि, राज्य सूची का विषय। स का मतलब है सिंचाई, राज्य सूची का विषय। न्याय का मतलब है न्याय, राज्य सूची का विषय। पू का मतलब है पुलिस, राज्य सूची का विषय। जे का मतलब है जेल, राज्य सूची का विषय, ठीक है। यानी कृषि, सिंचाई, न्याय और पुलिस और ये सभी जेल, ये किसका है? तो ये जो है आपका राज्य सूची का विषय है। क्लियर हो गया है। चलिए अगला देखिए, समवर्ती सूची के अंतर्गत आने वाले विषय का नाम याद रखने का ट्रिक। समवर्ती सूची के अंतर्गत कौन-कौन विषय आएंगे उसका नाम याद रखने का छोटा सा ट्रिक है, बहुत ही छोटा सा ट्रिक है। श्री शिव जानकार हैं, शिव जी क्या है? जानकार है, अर्धंगी है, तो वही याद रखिएगा, श्री शिव जानकार हैं। और श्री में स है, याद रखिएगा ये समवर्ती सूची चल रहा है, याद रखिएगा ये समवर्ती सूची चल रहा है, ठीक है। तो चलिए देखिए, श्री शिव जानकार हैं से क्या हो गया? तो देखिए यहाँ पर श्रमिक संघ, श्रमिक संघ, श्री से श्रमिक संघ, सी से शिक्षा, व से वन, जान से जानवर ना, श्री सिंह यानी श्रमिक वाले लोग, ये, ये जो है आपका समवर्ती सूची में, शिक्षा समवर्ती सूची में, शिव में वन, वन समवर्ती सूची में, जानकार, जानकार में जानवर, जानवर, ठीक है, जानवर है, और कार, कार से कारखाना, ये सभी जो है समवर्ती सूची का विषय है। क्लियर हो गया ना? तो आपको देखिए यहाँ पर राज्य सूची पता चल गया, केंद्र सूची, समवर्ती सूची में कौन-कौन विषय आएंगे, उसके अंतर्गत कौन-कौन प्रश्न आए वो बता दिया गया, मौलिक अधिकार बता दिया गया, मौलिक कर्तव्य बता दिया गया। देखिए अगर इससे प्रश्न अलग से अगर लूसेंट से जाकर पढ़ते रहिएगा तो पाँच हज़ार प्रश्न मिलेगा, पगलाइएगा, है ना। इसलिए कम पढ़िए, जैसे आर टी पढ़ के जाइए और रिजल्ट लेके आइए ना। अभी तक भी नहीं जुड़े हैं तो आज भी जुड़ जाइए, अभी भी परीक्षा का घोषणा तो हो चुका है, इसलिए आप सभी तुरंत तुरंत जुड़ करके तैयारी में लग जाइए। अभी भी लगेगा तो आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा।
संविधान लागू होने के समय देखिए यहाँ पर इसकी संख्या को देख लीजिएगा। संविधान लागू होने के समय संघ सूची में संतानवे विषय थे और वर्तमान में अंठानवे विषय हैं। पूछेगा संघ सूची में प्रारंभ में कितने विषय थे तो संतानवे, वर्तमान में कितने हैं अंठानवे। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा। संविधान लागू होने के समय प्रारंभ में राज्य सूची में छियासठ विषय थे, लेकिन वर्तमान में बासठ विषय हैं। ठीक है, संविधान लागू होने के समय आरंभ में कितना था? छियासठ विषय था, लेकिन वर्तमान में कितना विषय है? बासठ विषय है। किसमें? राज्य सूची का। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। प्रारंभ में समवर्ती सूची में सैंतालीस विषय थे और वर्तमान में बावन विषय है। समवर्ती सूची में सैंतालीस थे, वर्तमान में बावन हो गए। ठीक है, अब यहाँ पर प्रश्न उसी का है, राज्य सूची में कितने विषय हैं? छियानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे या बासठ। ठीक है, राइट आंसर इसका ई है बासठ। समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? इक्यावन, बावन, सैंतालीस, अड़तालीस या कोई नहीं। तो वर्तमान में कितना है? बावन है।
कैसा देश है? देखिए आपको बताना है यहाँ पर कि भारत कैसा देश है। ठीक है, लोकतांत्रिक, जनतांत्रिक, गणतांत्रिक या कोई नहीं। ठीक है, तो भारत जो है एक लोकतांत्रिक देश है। चलिए आगे चलते हैं। अगला हो जाएगा लोकसभा, लोकसभा तथा विधानसभा का चुनाव होता है। लोकसभा तथा विधानसभा का चुनाव होता है प्रत्येक पाँच वर्ष पर, प्रत्येक चार वर्ष पर, प्रत्येक तीन वर्ष पर या कोई नहीं। ठीक है, पंजाब टेट में पूछा, यूपी टेट में पूछा और सीजी टेट में पूछा। ठीक है, लोकसभा तथा विधानसभा का चुनाव होता है, राइट आंसर होगा प्रत्येक पाँच वर्ष पर। ठीक है, प्रत्येक पाँच वर्ष पर होगा। अब देखिएगा, भारत में किसका पद सर्वोच्च होता है? भारत में किसका पद सर्वोच्च होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या कोई नहीं। भारत का में किसका पद सबसे सर्वोच्च होता है? तो हम लोग कहते हैं भारत का प्रथम नागरिक, भारत का प्रथम नागरिक किसको कहते हैं हम लोग? राष्ट्रपति को। ठीक है, राष्ट्रपति को, यानी वो सबसे सर्वोच्च पद होगा तभी भारत का प्रथम नागरिक कहा जाता है। इसलिए भारत का सर्वोच्च पद जो है राष्ट्रपति का होता है। किसका होता है? राष्ट्रपति का सर्वोच्च पद होता है। राष्ट्रपति का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? राष्ट्रपति का चुनाव जो है कितने वर्षों के लिए होता है? चार वर्ष, पाँच वर्ष, छः वर्ष या कोई नहीं। ठीक है, तो राष्ट्रपति का चुनाव जो होता है वो पाँच वर्षों के लिए होता है। कितने वर्षों के लिए होता है? पाँच वर्षों के लिए होता है। भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में शामिल है? भाषण तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में शामिल है? अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद इक्कीस या कोई नहीं। ठीक है, तो भाषण तथा अभिव्यक्ति की जो स्वतंत्रता है वो शामिल है आपको अनुच्छेद उन्नीस में। किसमें शामिल है? अनुच्छेद उन्नीस में शामिल है। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रदान की गई।
विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रदान की गई है किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 25 से 28, अनुच्छेद 30, अनुच्छेद 24, किसमें प्रदान किया गया है? तो देखिए, विश्वास, धर्म और उपासना की जो स्वतंत्रता है वो आपको अनुच्छेद एक पच्चीस से 28 तक में प्रदान किया गया है। राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है। बार बार ही प्रश्न पूछा गया है, 29 अक्टूबर, 30 अक्टूबर, 31 अक्टूबर या 28 अक्टूबर, ठीक है। तो राष्ट्रीय एकता दिवस जो है 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है उसकी चर्चा हम लोग नीचे यहाँ पर करेंगे, ठीक है। प्रश्न बिहार टेट और पंजाब टेट दो जगह ये पूछा गया है। राष्ट्रीय एकता दिवस 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे आपको बताना है, ठीक है। ये यूपी टेट का प्रश्न है और ये एच टेट हरियाणा टेट का प्रश्न है और बिहार टेट, तीन जगह का प्रश्न है। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल या कोई नहीं, ठीक है। तो भारत के प्रथम जो गृह मंत्री थे वो आपके कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। कौन थे आपके? सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिएगा। भारत का बिस्मार्क कहा जाता है, भारत का बिस्मार्क कहा जाता है, बताना है। सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या कोई नहीं, ठीक है। देखिए प्रश्न झारखंड टेट का पूछा गया प्रश्न है, झारखंड टेट का आया हुआ प्रश्न है, ठीक है। ये 2016 का आया हुआ प्रश्न है। देखिए उस समय तो पूरे जो है आपको सिक्स टू टेन से पूछे जा रहे थे, सिक्स टू टेन से ही आ रहे थे, लेकिन अब सिलेबस कुछ बैकडाउन किया है, कुछ सिलेबस को इंक्रीज कर दिया गया है और ये सिलेबस जो है आपको पीजीटी और टीजीटी का बनाया गया है, जो कि अब व्यवहारिक सिलेबस जारी किया है जैक ने और इसको व्यवहारिक बनाना ही होगा, तो उससे आपको नहीं सोचते रहना उसके पीछे। बाकी जो जीएस सेक्शन है और हिस्ट्री का, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत जो आपका हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटिकल है उसको यहाँ से देखते चलना है, क्योंकि इधर से प्रश्न आपके रहेंगे ही रहेंगे, तो उसके लिए कोई समस्या आपकी नहीं है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा यहाँ पर, 560 देसी रियासतों के एकीकरण में किसने भाग लिया? 560 देसी रियासतों के एकीकरण में किसने भाग लिया? पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। तो 560 देसी रियासतों के एकीकरण में किसने भाग लिया? तो यहाँ पर 560 देसी रियासतों के एकीकरण में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भाग लिया था। किसने भाग लिया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भाग लिया था, इसी कारण इनको बिस्मार्क भी कहा जाता है, ठीक है। तो आंसर होगा सी। आइए इनका नोट्स कुछ पढ़ लेते हैं हम लोग, क्या है इनके बारे में क्लियर थोड़ा सा हो लेते हैं, क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है।
2014 ईस्वी से प्रत्येक वर्ष 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 31 अक्टूबर को भारत के प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म दिवस क्या है? जन्म दिवस है। उन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने 560 देशों के रियासतों के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इसी कारण इन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है और राष्ट्रीय एकता दिवस जो है 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए, भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल या डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। ठीक है, तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। क्या हो जाएगा? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। चलिए अगला देखते हैं। यहाँ पर कुछ टॉपिक दिए गए हैं, थोड़ा सा नोट्स को हम लोग देख लेंगे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार के सिवान जिले के जीरादेई नामक गांव में थे। वे दो बार लगातार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए, दो बार लगातार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। किसके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? किसके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, पंडित जवाहरलाल नेहरू या कोई नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर जो जन्मदिन होता है वो शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है, वो है आपके डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अगला है, देखिए यहाँ पर देखिएगा लिखा हुआ है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन दो बार उपराष्ट्रपति एवं एक बार राष्ट्रपति रहे। वे एक शिक्षक भी रह चुके हैं। उनके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में हम लोग मनाते हैं। मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है, प्रश्न ये भी पूछा गया है, मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। अब अबुल फकीर जैनुल अब्दीन अब्दुल कलाम, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, पंडित जवाहरलाल नेहरू या कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। ये इसलिए मिसाइल मैन के नाम से एपीजे, इसका राइट आंसर ए होगा। इसमें से किन्हें निर्विरोध राष्ट्रपति के रूप में चुना गया था? कौन ऐसे राष्ट्रपति हैं जो निर्विरोध रूप से चुने गए? पंडित जवाहरलाल नेहरू, नीलम संजीव रेड्डी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए इसमें नीलम संजीव रेड्डी एक ऐसे राष्ट्रपति हुए जो निर्विरोध चुने गए, इनके साथ प्रतिद्वंदी में कोई भी भाग नहीं लिया। ठीक है, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? प्रश्न ये चार बार आया है, प्रश्न ये चार बार आया है। डॉक्टर सरोजिनी नायडू, श्रीमती इंदिरा गांधी, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल या कोई नहीं। ठीक है, तो भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति जो थी वो कौन थी? तो यहाँ पर श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। ठीक है, और अभी दूसरी यहाँ पर है महिला राष्ट्रपति, अभी यहाँ पर दूसरी महिला राष्ट्रपति है वो है राज्यपाल थी पहले द्रौपदी मुर्मू।
केंद्र व राज्य सरकार के बीच होने वाले विवादों का निपटारा कौन करता है? केंद्र और राज्य सरकार के बीच होने वाले विवादों का निपटारा कौन करता है? ये पंजाब टेट का पूछा गया प्रश्न है।
विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका या कोई नहीं, ठीक है। केंद्र व राज्य सरकार के बीच होने वाले विवादों का निपटारा कौन करता है, आपको बताना है, ठीक है। तो केंद्र और राज्य सरकार के बीच होने वाले विवादों का निपटारा जो है न्यायपालिका के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है? न्यायपालिका के द्वारा किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना दिल्ली में कब की गई? भारत में जो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट है, सर्वोच्च न्यायालय है, इसकी स्थापना दिल्ली में कब की गई है? ये आपका उत्तराखंड टेट का प्रश्न है, उत्तराखंड टेट का प्रश्न है। देखिए आपको सारे राज्यों में जो जो टेट का प्रश्न आया है वो यदि देखना है तो भी आप क्लासेज को ज्वाइन कीजिए। सिर्फ और सिर्फ अभी आपको ऑफर चल रहा है देखिए पाँच सौ रुपये में। क्षेत्रीय भाषा छोड़ के सारे तरह इसी तरह के पूरे सब्जेक्ट को हम कंप्लीट करवा दे रहे हैं। तो आप यहाँ से जरूर जुड़िएगा, आपका स्कोरिंग जरूर हाई होगा, क्योंकि जैक का किताब से हम स्पेशल पढ़ा रहे हैं आपको, ठीक है। तो जैक और जेसीईआरटी का स्पेशल टेक्स्ट बुक का पीडीएफ और वीडियो सब चीज़ देखना है तो सिर्फ और सिर्फ पाँच रुपये, पाँच सौ रुपये में यहाँ पर ज्वाइन कर लीजिएगा क्लासेस को, आपको सारा कुछ मिलते रहेगा, ठीक है। तो भारत में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई ये आपको बतलाना है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई थी, ठीक है। 26 जनवरी 1950, 28 जनवरी 1950, 25 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस या 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ठीक है। तो भारत में जो सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई थी वो आपका 28 जनवरी 1950 ईस्वी को किया गया। कब किया गया? 28 जनवरी 1950 ईस्वी। अगला है, सुप्रीम कोर्ट में राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। जो सुप्रीम कोर्ट होता है उसमें राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं एक मुख्य न्यायाधीश एवं तीस अन्य न्यायाधीश, दो मुख्य न्यायाधीश एवं बत्तीस अन्य न्यायाधीश, पांच मुख्य न्यायाधीश एवं चालीस अन्य न्यायाधीश या कोई नहीं, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट में राष्ट्रपति द्वारा जो नियुक्त किए जाते हैं वो आपका एक मुख्य न्यायाधीश एवं तीस अन्य न्यायाधीश। प्रश्न कहाँ आया था? ये प्रश्न आपका यूपी टेट में आया हुआ है। किसमें आया हुआ है? यूपी टेट उत्तर प्रदेश पात्रता परीक्षा में पूछा गया है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति उम्र कितनी है? जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं, जज होते हैं, उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र जो है वो कितनी है? साठ वर्ष, बासठ वर्ष, पैंसठ वर्ष या सत्तर वर्ष, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की जो उम्र होती है वो आपको बताना है। तो वो उम्र जो होता है देखिए आपका पैंसठ वर्ष होता है। कितना होता है? पैंसठ वर्ष होता है। और आपको ये किस में पूछा गया है? आपको यह किस में पूछा गया है? तो यह आपको पूछा गया है देखिए यहाँ पर यू टेट का ये प्रश्न है। किसका प्रश्न है? यू टेट उत्तराखंड टेट का ये प्रश्न है कि सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति उम्र कितनी होगी? तो पैंसठ वर्ष होगी। क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा,
सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? सर्वोच्च न्यायालय का गठन संबंधी प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है, आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय का जो गठन किया जाएगा वो किस में वर्णित है? 120, 121, 124 या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय गठन संबंधी प्रावधान जो है संविधान के अनुच्छेद जो है 124 में वर्णित है। किसमें वर्णित है? संविधान के अनुच्छेद 124 में वर्णित किया गया है। अगला देखिएगा, देश का सबसे बड़ा अपीलीय न्यायालय व अभिलेख न्यायालय कौन है? देश का सबसे बड़ा अपीलीय व अभिलेख न्यायालय कौन है? उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, राज्य न्यायालय या कोई नहीं, ठीक है। तो देश का सबसे बड़ा अपीलीय व अभिलेख न्यायालय जो है वो आपका उच्चतम न्यायालय है। कौन है? उच्चतम न्यायालय है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं? वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं आपको बताना है, ठीक है। वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं आपको यहाँ पर बतलाना है। तो देखिए वर्तमान में 24, 25, 26 या 27, ये प्रश्न आपको आया हुआ था। ये आपको उत्तराखंड टेट में पूछा गया प्रश्न था कि वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं? 24, 25, 26 या 27, ठीक है। तो वर्तमान में भारत में जो है 25 हाई कोर्ट हैं। कितने हाई कोर्ट हैं? 25 हाई कोर्ट हैं, याद रखिएगा। 25वां हाई कोर्ट जो है तेलंगाना हाई कोर्ट है, जिसकी स्थापना 31 मार्च 2019 को किया गया। सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन के अवसर पर स्थापना किया गया, ठीक है। 25वां हाई कोर्ट कौन है? तेलंगाना हाई कोर्ट है, जिसकी स्थापना 31 मार्च 2019 को किया गया और सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिन के अवसर पर इसकी स्थापना किया गया है, ठीक है। भारत देश का सबसे पुराना न्यायालय कौन है? भारत देश का सबसे पुराना न्यायालय कौन है? Calcutta high court, Chennai high court, Bangalore high court या कोई नहीं, ठीक है। तो भारत देश का सबसे पुराना न्यायालय जो है इसमें आपको कलकत्ता हाई कोर्ट है। सबसे पुराना न्यायालय जो है वो कलकत्ता हाई कोर्ट है, ठीक है। चलिए अठारह सौ बासठ ईस्वी में देख लीजिएगा, यहाँ पर अठारह सौ बासठ ईस्वी में स्थापित कोलकाता हाई कोर्ट देश का सबसे पुराना न्यायालय है। प्रश्न ये बिहार टेट का पूछा गया था। कहाँ पर पूछा गया था? बिहार टेट में ये प्रश्न आया हुआ था। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल या कोई नहीं, ठीक है। तो जो हमारा उच्च न्यायालय है उसके न्यायाधीश को शपथ जो है यहाँ राज्यपाल के द्वारा दिलाया जाता है, ठीक है। ये आपको यह बंगाल टेट में पूछा गया प्रश्न है। कहाँ पर पूछा गया प्रश्न है? बंगाल टेट का पूछा गया प्रश्न यह है आपका। अगला प्रश्न है, झारखंड का उच्च न्यायालय देश का कौन सा उच्च न्यायालय है? आपको देखिए यह कमेंट करके बताना है, यह आपको कमेंट करके बतलाना है जब आप वीडियो देख रहे हैं कि क्या सही होगा, बीसवां, इक्कीसवां, बाईसवां या चौबीसवां, ठीक है, आपको बतलाना है। उसके बाद हम इसके कमेंट का जवाब देंगे। आप ज़रूर इसमें बताइएगा आपका आंसर क्या होगा। होना चाहिए इसमें क्या, चौबीसवां, क्या होना चाहिए, चौबीसवां होना चाहिए। लेकिन आप देखिएगा क्या यह सही है या नहीं है, क्लियर कीजिएगा। अगर सही होगा तो आप लिखिएगा कि चौबीसवां है, और नहीं होगा तो आप लिखिएगा कि ये इक्कीसवां है। कौन सही है आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका पर रहा कि आप इसको सही करके हमें ज़रूर जवाब दीजिएगा कि झारखंड का उच्च न्यायालय देश का कौन सा उच्च न्यायालय होगा, ठीक है। होना कौन चाहिए, चौबीसवां। लेकिन क्या यह सही आंसर है कि नहीं, इसका आंसर हमने बी यहाँ पर लिखा हुआ है, ये आपको ढूंढने के लिए दिया गया है कि इक्कीसवां है या चौबीसवां, ढूंढ के हमें ज़रूर बतलाइएगा, ठीक है। चलिए अगला, उच्च न्यायालय का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? उच्च न्यायालय का गठन संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? 211, 213, 214 या 216। उच्च न्यायालय का गठन कहाँ है? ठीक है, तो ये अनुच्छेद 214 में निहित है। झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? 21 नवंबर 2000 ईस्वी, 15 नवंबर 2000 ईस्वी, चौदह नवंबर 2000 ईस्वी या कोई नहीं, ठीक है। तो झारखंड उच्च न्यायालय की जो स्थापना है वो किया गया है आपको देखिए 15 नवंबर 2000 ईस्वी को, ठीक है। जब झारखंड राज्य अलग हुआ तो उस समय से झारखंड उच्च न्यायालय की स्थापना हुई। झारखंड उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? बताना है कि झारखंड उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्याय प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? विनोद कुमार गुप्ता, इंदर सिंह नामधारी, बाबूलाल मरांडी या कोई नहीं, ठीक है। तो विनोद कुमार गुप्ता जो थे वो झारखंड न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे। देखिए एक चीज़ आपको हमने बताया था, क्या बताया था कि देखिए कोई एनसीईआरटी किताब से तैयारी कर रहे हैं, कर रहे हैं ना, कोई जेसीईआरटी किताब से तैयारी कर रहे हैं झारखंड के पाठ्य पुस्तक से। देखिए दोनों में अंतर क्या है, दोनों में अंतर है कि जब आप जेसीईआरटी से तैयारी कर रहे हैं, जेसीईआरटी जो जैक किताब देता है, तो उसमें झारखंड जीके खुद इंक्लूड है। झारखंड जीके जो है उसमें बीच बीच में दिया हुआ है। देखिए हम आपको यहाँ पर झारखंड जीके आ रहा है ना, ये आ रहा है। अब देखिए इसमें फ़ायदा आपको क्या है, इसमें फ़ायदा आपको यह है कि इसमें झारखंड से जो प्रश्न पूछा गया है वो आपके एग्जाम में आ जाएंगे। लेकिन आप वहाँ 500 प्रश्न जो झारखंड जीके के लिए पढ़िएगा उसमें प्रश्न आने की गारंटी नहीं रहेगी। आप यहाँ पाँच प्रश्न पढ़िएगा तो एक प्रश्न भिड़ेगा, वहाँ 500 प्रश्न पढ़िएगा तब एक प्रश्न भिड़ेगा। पढ़ना कौन अच्छा है कमेंट करके हमें बताइए कौन अच्छा है। तो जेसीईआरटी जैक का किताब पढ़ना अच्छा है मेरे प्यारे से बंधु। अभी तक आप नहीं यहाँ से नोट्स लेकर पढ़ रहे तो कहीं ना कहीं धोखा हो रहा है, हो रहा है। और इसके पहले भी हमने बहुत से शिक्षक को बताया था और जो नहीं लिए, लेकिन आज उनको लगा कि नहीं यहाँ से किए होते तो आज मेरा जॉब भी होता। इसलिए आप अब्बर बार कोई यहाँ पर कसर नहीं छोड़िएगा, यहाँ से ज़रूर जुड़िएगा आप सभी, ठीक है। जुड़ कर नोट्स
पीडीएफ, वीडियो सब कुछ आपको पाँच सौ रुपये में ही प्रोवाइड किए जा रहे हैं। अभी ऑफर में बहुत ही यहाँ पर सस्ते दाम में दी जा रही है। क्लास करने, बात करने और साथ में यहाँ पर जुड़ने सब सुविधा दिया जा रहा है, तो जरूर जुड़ जाइएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विनोद कुमार गुप्ता हो जाएगा। एफ आई आर का फुल फॉर्म क्या होता है? प्रश्न तीन बार पूछा गया है, एक बार तो झारखंड टेट में भी आया हुआ है। एफ आई आर का फुल फॉर्म होता है first in report, first information report, first investigation report या कोई नहीं, ठीक है। तो एफ आई आर का फुल फॉर्म होता है फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, इसका आंसर बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। दीवानी कानून, दीवानी कानून सिविल में शामिल है। जो दीवानी कानून होता है उसमें क्या-क्या चीज़ शामिल होता है ये पूछा गया है। दीवानी कानून में जमीन की बिक्री संबंधी विवाद होता है, वस्तु की खरीदारी से विवाद होता है, किराया या तलाक संबंधी मुकदमा होता है या सभी होता है। तो देखिए दीवानी कानून जो सिविल एक्ट होता है उसमें ये सभी होता है, उसमें ये सभी होता है। ज़मीन की बिक्री भी होता है, वस्तु खरीदारी भी होता है, तलाक संबंधी मुकदमा भी होता है, ये सभी इसमें जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये सभी आपने देख लिया। इसी तरह का प्रश्न पढ़ना है, कम प्रश्न पढ़ के ज़्यादा प्रश्न भिड़ाना है तो अभी के अभी जुड़िए, तुरंत कॉल लगाइए number nine six three one zero five four two two six पर, और यहाँ से सारे प्रश्न पीडीएफ को एक बार ले लीजिए, वीडियो देख लीजिए और तैयारी कीजिए, तैयारी कीजिए। कम पढ़ने में, कम समय में ज़्यादा रिजल्ट यहाँ से हासिल होगा आपको, ये आप कंफर्म रहिए। फौजदारी कानून में शामिल है चोरी डकैती, दहेज प्रताड़ना, हत्या या सभी, ठीक है। तो चोरी डकैती है, दहेज प्रताड़ना है, हत्या है, ये सभी मामला जो है आपको फौजदारी कानून में शामिल है। किसमें? फौजदारी कानून में शामिल है। अगला है जीवन का अधिकार भोजन का मौलिक अधिकार में शामिल, यह किस अनुच्छेद में शामिल है? जीवन का अधिकार भोजन का मौलिक अधिकार में शामिल, यह किस अनुच्छेद में शामिल है? आपको बताना है। अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद बाईस, अनुच्छेद तेईस या कोई नहीं। तो देखिए अनुच्छेद इक्कीस जो है हमको जीवन का अधिकार जो है मौलिक अधिकार में शामिल है, यह बताना है। जनहित याचिका पीआईएल की व्यवस्था की गई है। जनहित याचिका पीआईएल की व्यवस्था की गई है उन्नीस सौ इक्यासी के दशक में, उन्नीस सौ अस्सी के दशक में, उन्नीस सौ पचासी के दशक में या कोई नहीं, ठीक है। तो जनहित याचिका पीआईएल है वो आपको किया गया है उन्नीस सौ अस्सी के दशक में। किसका? उन्नीस सौ अस्सी के दशक में, ठीक है। चलो अगला देखिएगा, <coughs> खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया? खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब लागू किया गया? दो हज़ार तेरह ईस्वी, दो हज़ार चौदह ईस्वी, दो हज़ार पंद्रह ईस्वी, दो हज़ार सोलह ईस्वी, ठीक है। तो खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो है आपको दो हज़ार तेरह ईस्वी में लागू किया गया है।